जय हिंद साथियों, नमस्ते। आप देख रहे हैं samadhanstudy और samadhanstudy परिवार में आप सभी का ही स्वागत है। और आज जो है SUPER-50 science की क्लास में आपका स्वागत है बिल्कुल। और आज मैं बताने वाला हूँ आपको कि किस तरीके से आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम में और किस तरीके से और किस पैटर्न पर आपको नए नए क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो गाइस आप लोग बने रहिएगा, अंतिम तक जरूर देखिएगा। अगर आप लोग फर्स्ट टाइम आए हैं हमारे चैनल में, फर्स्ट टाइम विजिट किया है, तो चैनल को रेड अक्षर में सब्सक्राइब लिखा होगा, उसको सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आपको जो भी हमारी क्लासेस है और जो भी हमारे नोटिफिकेशन है समय पर ही मिल सके। तो चलिएगा आज का सेशन को स्टार्ट करते हैं। मलेरिया जो है मलेरिया रोग की प्रभावी औषधि कुनैन का निष्कासन होता है सिकोना की छाल से, सिकोना की जो है सिनेमन की छाल से। तो देखिएगा राइट आंसर ये तो पता है ऑलमोस्ट बहुत सारे बच्चों को, अगर आप हमारे से रेगुलर होंगे, अगर रेगुलर अध्ययनरत है हमारे पास, तो आप लोग इसका आंसर बिल्कुल सही कर सकते थे पढ़ने के बाद ही कि सर ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही इसका करेक्ट आंसर होगा, सिकोना की छाल से इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिएगा थोड़ा बड़ा क्वेश्चन है बट जानते हैं क्या पूछा गया था आपसे कि मलेरिया परजीवी की क्लोरोक्वीन जैसी औषधि के प्रति व्यापक प्रतिरोधक क्षमता मापने के कारण मलेरिया से लड़ने के लिए मलेरिया वैक्सीन्स विकसित करने के प्रयत्न किए जा रहे हैं। एक प्रभावी मलेरिया वैक्सीन्स जो है आपको बताना है कि रोग निरोधक टीके विकसित करने के लिए क्या कठिनाई होती है। मैं इसका राइट आंसर ही बता देता हूँ कि क्या राइट आंसर होगा। इसका राइट आंसर होगा कि प्रकृ-, प्राकृतिक सं-, संक्रमण के समय मनुष्य मलेरिया के लिए प्रतिरोधक क्षमता विकसित नहीं करता है। ठीक है ना, ऑप्शन नंबर क्या होगा, ए इज अ राइट आंसर। देखिए आगे चलिएगा, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक है। क्या है प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक क्या है? मक्खी होगा, मच्छर होगा, जू होगा या उपयुक्त सभी होगा। तो बिल्कुल अगर आपने सोचा है मच्छर होगा तो बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है ना, क्या होगा, प्लाज्मोडियम परजीवी का वाहक क्या होता है, मच्छर होता है। देखिएगा आगे चलते हैं, आपको पूछा है कि प्लाज्मोडियम का कौन सा जाति सेरिब्रम मलेरिया उत्पन्न करता है, पी ओवल या फिर आपका पी वाई, वाइवेक्स या फिर आपका पी फेलिस फेरस फेरम या फिर आपका पी मलेरिया। क्या होगा राइट आंसर? तो अगर आपने चूज किया है ऑप्शन नंबर सी तो बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है ना गाइस, क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी आपका बिल्कुल राइट आंसर है। ओके गाइस, चलिए चलते हैं आगे। अब देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। क्या पूछा गया है कि काला ज्वार किसके कारण से होता है। क्या पूछा है कि काला ज्वार किसके कारण से होता है। ये प्रोटोजोआ से होता है बट किसके कारण होता है। ठीक है ना, ये मलेरिया, पायरिया, काला ज्वार, चलिए चेचिस, ये जो पेचिस होती है ये सब जो है प्रोटोजोआ से होती है। देखिएगा तो क्या आपका ऑप्शन नंबर बी करेक्ट है क्या? इसका क्या होगा, लिस्मेनिया इनोबेनी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है ना। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी अगर आपने चूज किया है बिल्कुल सही। मलेरिया के दवा सिकोना की छाल कृत्रिम विकल्प है, तो इसका आंसर मैं आपको बता देता हूँ क्या कृत्रिम विकल्प है। ये आपका कृत्रिम विकल्प है, इसका ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही क्लोरोविकन, ठीक है ना। क्या होगा? क्लोरो, क्लोरोविकन इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट देखते हैं क्या है। तो आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है कि मलेरिया ज्वार रोगाणु द्वारा एक विषाक्तता पदार्थ के उत्सर्जन से होता है, वह पदार्थ क्या है? पहला ऑप्शन आपके लिए है कि हीमोसाइनिन, सेकेंड है आपका यूरिया, थर्ड है आपका हीमोनोइन और थर्ड है आपका हीमोग्लोबिन। तो क्या होगा? बिल्कुल आपका हीमोजोइन इसका करेक्ट आंसर है। देखिए आगे देखते हैं, सेरिब्रम मलेरिया किसके कारण से होता है? क्या पूछा गया आपका कि सेरिब्रम मलेरिया किसके कारण से होता है? पी ओवेल या फिर आपका प्लाज्मोडियम विवक्स या फिर आपका होगा प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम या फिर आपका होगा P malaria. Right answer is option number C, क्या होगा? प्लाज्मोडियम फैल्सीफेरम, ठीक है ना। देखिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्या पूछा गया आपसे कि थैलेसियम, थैलेसिया एक अनुवांशिक रोग है जिससे प्रभावित होता है, तो इससे क्या प्रभावित होता है? फेफड़े, रक्त, हृदय या फिर आपका गुर्दे। तो गाइस ध्यान रखना है आपको, इससे रक्त ब्लड प्रभावित होता है। चलिए आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट जो है आपकी स्क्रीन पर है कि थैलासीमिया एक अनुवांशिक मतलब अनुवांशिक बीमारी है जो कि निम्नलिखित में से किससे प्रभावित होती है, मतलब प्रभावित किससे होती है ये आपसे पूछा गया है। फेफड़े से, खून से, दिल से या उपयुक्त में से किसी से भी नहीं। तो अगर आपने चूज़ किया है ऑप्शन नंबर बी तो बिल्कुल सही आंसर है खून, blood, blood is the right answer. आगे देखिएगा क्या पूछा गया है कि आपका प्रतिरक्षा का सर्वाधिक संबंध है मोनोसाइट्स से, लिम्फोसाइट्स से, आपका आरबीसी से या फिर आपका थ्रोम्बोसाइट से। तो थ्रोम्बोसाइट क्या आपका सभी आंसर ने सही आंसर किया है क्या? ठीक है, तो थ्रोम्बोसाइट नहीं होगा आपका, लिम्फोसाइट होगा। तो थ्रोम्बोसाइट जिन्होंने सोचा है ये बिल्कुल गलत सोचा है आपने, ठीक है ना। क्या होगा आपका? Lymphocyte is right answer. देखिएगा शरीर के अंदर लोहे की कमी के कारण क्या होता है, कौन सा रोग होता है? रतौंधी, वर्णांधता या फिर आपका रक्तहीनता। ओके वेरी गुड, अगर आपका ऑप्शन नंबर सी है। इसके पहले भी मैंने बताया था पर वो दूसरे पैटर्न पर क्वेश्चन था, ठीक है। यहाँ पर आप लोग जितने भी क्वेश्चन कर रहे हैं ना गाइस, हर पैटर्न पर क्वेश्चन आपको मिल रहा है। जैसे जैसे एग्जामिनर क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे, हर पैटर्न पर आपको क्वेश्चन यहाँ पर अवेलेबल है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग प्रोटोजोआ द्वारा होता है? तो प्रोटोजोआ प्रोटोजोआ द्वारा कौन सा रोग होता है? देखिएगा आपका डिप डिप्थीरिया, हैजा, निमोनिया या फिर आपका मलेरिया। क्या राइट आंसर होगा? क्या सभी ने ऑप्शन नंबर डी लगाया मलेरिया? अगर आपने मलेरिया मलेरिया लगाया है तो बिल्कुल आपने सही आंसर लगाया है। आगे देखते हैं क्या है नेक्स्ट। देखिएगा, किस तत्व की कमी से घेंघा रोग होता है? आपका कैल्शियम, नाइट्रोजन, आयोडीन या फिर आपका फास्फोरस। क्या आंसर होगा आपका? तो घेंघा तो आयोडीन की कमी से होता है, ये तो हर बच्चे को पता है। आगे चलते हैं, देखिएगा आपसे पूछा गया है हीमोग्लोबिन क्या है? हीमोग्लोबिन क्या है? मोन मेरो में पाया जाने वाला पदार्थ, पौधे की पत्तियों में पाया जाने वाला पदार्थ, मानव रक्त में पाया जाने वाला पदार्थ या फिर होगा आपका पिट्यूटरी में, पिट्यूटरी ग्रंथि में पाया जाने वाला स्रावत। तो ऑप्शन नंबर क्या है आपका? सी करेक्ट है। क्या होगा? Option number C is the right answer. देखिएगा ज्वार क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया आपसे कि आपका ज्वार क्या है? देखिए ये ब्लड प्लेटोहेलमिन्थिस की क्या है? सूजन है, त्वचा की सूजन है, पीड़ा है या फिर आपका रक्त कणिकाओं का सूजन है। क्या आंसर होगा गाइस? अगर आपने चूज़ किया है ऑप्शन नंबर ए तो बिल्कुल आपने सही आंसर चूज़ किया है। क्या होगा यह? यह ब्लड प्लेटोहेलमिन्थिस की क्या है? सूजन है। देखिएगा चलते हैं आगे, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं क्या पूछा गया है कि आपका कार्बन मोनोऑक्साइड विषाक्तता निम्नलिखित में से किसको मुख्यतः प्रभावित करती है? लीवर की कार्यशीलता को, पाचन क्रिया को, किडनी की कार्यशीलता को या फिर आपका रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को। तो अगर आपने चूज़ किया है ऑप्शन नंबर डी तो आपने बिल्कुल करेक्ट चूज़ किया है। क्या होगा? रक्त की ऑक्सीजन को वहन करने की क्षमता को इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। देखिएगा चलते आगे, अगला देखिए क्या है कि आपका सर्पदंत का प्रभाव शरीर के किस अंग पर सबसे पहले होता है? मस्तिष्क पर, नाड़ी मंडल पर, रक्त संचरण पर या फिर फेफड़ों पर। क्या आंसर होगा? या फिर हृदय पर। तो जिन्होंने सी चूज किया है रक्त आपका संचार पर, इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है ना, रक्त संचार, यह बिल्कुल आपने सही आंसर चूज किया है। <clears throat> चलिए चलते अब आगे। देखिए नेक्स्ट क्या पूछा गया आपसे, आपके स्क्रीन पर क्वेश्चन है कि मक्के में सफ़ेद कली किस तत्व की कमी के कारण होती है? जिंक, नत्रजन, कपार या फिर आपका मैग्नीज। क्या आंसर होगा आपका? Option number A zinc is the right answer. क्या होगा? Z N is the right answer. क्या सभी ने जेड एन आंसर किया है ना? बिल्कुल। आगे देखिएगा, चलिए ये तो घेंगा वाला आपको पता ही है, आयोडीन की कमी से होता है, निम्न खनिज की कमी से घेंगा रोग होता है। ये देखिएगा नेक्स्ट क्या है आपका कि ल्यूकोमिया एक प्रकार का कैंसर है जिसके, जिसमें असाधारण बढ़ोतरी होती है। प्लेटलेट्स की संख्या में, अस्थि कोशिकाओं की संख्या में, लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या में या फिर श्वेत रक्त कोशिकाओं की संख्या में। तो राइट आंसर क्या होगा गाइस? ऑप्शन नंबर डी, श्वेत रक्त कोशिकाओं की संख्या में। ओके गाइस, चलिएगा देखिए रक्त कैंसर मतलब ल्यूकोमिया की रोकथाम में प्रयोग किए जाने वाला रेडियो समस्थानिक क्या है? तो यह सोडियम, आयोडीन, फास्फोरस या फिर कोबाल्ट होगा। तो ये तो आपको पता है ऑलरेडी कितने स्टूडेंट बिल्कुल सही करने वाले हैं, ठीक है ना, कित-, कितने स्टूडेंट जो है सही करने वाले हैं। ऑप्शन नंबर यहाँ पर ई भी दिया हुआ था, बट मैं आपको बता दूं इसका राइट आंसर क्या होगा, phosphorus is a right answer, ठीक है ना। अगर आपने फास्फोरस चूज़ किया है तो बिल्कुल आपने सही आंसर चूज़ किया है। चलिए देखिए आगे चलते हैं कि आपका एक रेडियो समस्थानिक जिसे परिवहन तंत्र में खून, आ, खून के थक्के का पता लगाने हेतु प्रयोग में लाया जाता है वह कोबाल्ट है, आर्सेनिक है, आई होगा या फिर आपका होगा सोडियम। तो क्या होगा? Sodium is the right answer. क्या होगा sir ji? N A sodium is the right answer अगर आपने डी प्रयास किया है तो। देखिएगा आगे चलते हैं, कोबाल्ट 60 आमतौर पर विकिरण चिकित्सा में प्रयुक्त होता है क्योंकि यह उत्सर्जित करता है बीटा किरणें, अल्फा किरणें, गामा किरणें या फिर आपका एक्स किरणें। क्या आंसर होगा आपका? गामा किरणें इज द राइट आंसर. क्या होगा? अगर आपने चूज किया है गामा किरणें तो बिल्कुल सही आंसर होगा। चलिए देखिएगा कैंसर के नियंत्रण करने के लिए उपयोग किए जाने वाला रेडियोधर्मी समस्थानिक कौन सा है? तो ये आपको पता होना चाहिए फास्फोरस है, ठीक है ना। क्या है सर जी? यह फास्फोरस है, ये आपको बिल्कुल सही करना है। देखिएगा आगे चलते हैं, आपसे पूछा गया है कि ट्यूमर की पहचान हेतु प्रयुक्त रेडियोधर्मी समस्थानिक है कोबाल्ट 60, आयोडीन या फिर आपका आर्सेनिक या फिर आपका सोडियम। क्या आंसर होगा आपका? अगर आपने चूज़ किया है किसका, ट्यूमर के बारे में पूछा है ना, तो ट्यूमर का राइट आंसर क्या होगा यह आपको ध्यान रखना है। Option number C is the right answer, ठीक है ना। क्या होगा अगर आपने आर्सेनिक किया है तो बिल्कुल सही है। क्या होगा? Arsenic is the right answer. चलिए आगे देखते हैं क्या है। क्वेश्चन पूछा गया है कि ट्यूमर सूचित करने में प्रयुक्त रेडियो समस्थानिक है कोबाल्ट, आर्सेनिक, सोडियम या फिर आपका का, कार्बन।
तो ऑप्शन नंबर बी आपका कार्बन इज़ राइट आंसर, ठीक है। क्या होगा? Arsenic is a right answer, ठीक है ना। क्या होगा? आगे चलते हैं, कार्बन नहीं होगा आपका, आर्सेनिक है ना, सॉरी हाँ आर्सेनिक इज़ राइट आंसर. पूछा गया है आपसे कि एलोवेन मैजिक गंभीर बीमारी है, भिंडी की, बैगन की, मटर की या फिर आपका पत्ता गोभी की। तो राइट आंसर क्या होगा? एलो बैगन मैसेज जो बीमारी होती है यह बैगन की होती है, ठीक है ना। आपका ऑप्शन नंबर क्या है? बी करेक्ट है। आगे चलते हैं, देखिएगा क्या पूछा गया आपको, ट्यूमर सूचित करने में प्रयुक्त रेडियो समस्थानिक है, कोबाल्ट, आर्सेनिक, सोडियम या फिर आपका कार्बन होगा। तो आर्सेनिक इज राइट आंसर, ठीक है ना। क्या होगा? आर्सेनिक अगर आपने प्रयास किया है तो बिल्कुल आपने करेक्ट आंसर चूज किया है। क्या पूछा है? एक दिया दिया है रेडियो समस्थानिक और एक दिया है निदान सूचक उपका। देखिए आर्सेनिक दिया है, थायराइड ग्रंथि दिया है, कोबाल्ट रक्त है, आयोडीन और कैंसर दिया है, सोडियम दिया है। क्या होगा? देखिएगा इसका जो सही क्रम बनेगा, थ्री आर्सेनिक क्या होगा आपका? फर्स्ट होगा, ट्यूमर होगा, फिर होगा आपका सेकंड का फोर्थ होगा, ये सेकंड होगा मतलब कोबाल्ट कैंसर होगा, आयोडीन थायराइड ग्रंथि ये होगा थ्री, और चौथा क्या है? सोडियम रक्त आपका होगा, रक्त व्यतिक्रम होगा। इलेक्ट्रॉनिक किरण चिकित्सा के प्रयोग की विकिरण चिकित्सा है जिसका द्वारा उपचार किया जाता है पित्ताशय की पथरियों का, बड़ी हुई प्रोस्टेट ग्रंथि का, विशेष विशेष प्रकार के कैंसर का, गुर्दे की पथरियों का। क्या आंसर होगा अगर आपने चूज़ किया है ऑप्शन नंबर सी, तो बिल्कुल सही आंसर होगा, ठीक है ना। विशेष प्रकार की कैंसर का इज द राइट आंसर. चलेगा, तो आज का सेशन हम लोग जो है इतना ही रहने देते हैं। मिलते हैं हम लोग आपसे नेक्स्ट सेशन में, जब नेक्स्ट हमारा SUPER-50 वाला क्लास होगा, ठीक है गाइस। तो अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा सभी विद्यार्थियों को, ताकि जिन स्टूडेंट का अभी भी जो है कल एग्ज़ाम है, बहुत सारे स्टूडेंट जो है प्रॉपरली हमारे पास पढ़ रहे हैं। ये इस ये जो है आपको होमवर्क के तौर पर दे रहा हूँ मैं कि बेरियम एक उपयुक्त रूप से रोगी को पेट के ऑक्सीकरण परीक्षण से पूर्व खिलाया जाता है, क्यों? देखिएगा क्यों खिलाया जाता है, इसका आपको सर्च करना है और जो भी आंसर सटीक हो, ठीक है ना, जो भी आंसर सटीक हो उसको मुझे कमेंट्स करके बताना है। एटलीस्ट पता तो चले हमें कि आप लोग कैसी स्टडी कर रहे हैं, ठीक है ना। इसको आप लोग को जितना कम शब्दों में नीचे कमेंट्स बॉक्स में कमेंट्स करना है आपको। क्या है ये बेरियम के बारे में जो आपसे पूछा गया है, इसका रीज़न क्या होता है। तो गाइस मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में। जब भी नेक्स्ट सेशन हो टेलीग्राम पर जरूर जुड़िएगा। जो भी स्टूडेंट फर्स्ट टाइम आया है, पहली बार देख रहा है, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। और आपको सेशन अगर अच्छे लगते होंगे, सेशन पसंद आते हैं तो सेशन को लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। जय हिंद, नमस्ते, प्रणाम, राधे राधे।